class 12 biology से very most important long question लेकर के आए हैं विद आंसर, पूरे फुल सॉल्यूशन के साथ, बहुत ही ज्यादा important जो board परीक्षा में जरूर आएंगे। तो पार्ट वन मैंने अपलोड किया था, आज का पार्ट टू है। तो पार्ट टू में कौन-कौन से most important question लेकर के आए हैं, चलिए शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए most important long question है, मनुष्य में मादा जनन तंत्र का वर्णन कीजिए। बहुत ही ज्यादा important है ये क्वेश्चन, मादा जनन तंत्र, और पेपर में जरूर आएगा, छपा हुआ रखा है। अगर इस तरह से नहीं पूछा जाता है तो पूछा जाएगा मानव में मादा जनन तंत्र का नामांकित चित्रों की सहायता से वर्णन कीजिए। अगर ऐसे नहीं पूछा गया तो पूछा जाता है उपयुक्त चित्र की सहायता से मानव में मादा जनन तंत्र का वर्णन कीजिए। अगर ऐसे भी नहीं पूछा गया तो पूछा जाता है मानव में मादा जनन तंत्र का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाइए और इसके दो अंगों का वर्णन कीजिए। आइए इसको अच्छी तरीके से समझा देते हैं। कैसे लिखना है ये तो अलग की बात है, पहले इसको समझ लेते हैं। देखिए ये एक मानव का मादा जनन तंत्र है और जो मानव होता है ये एक लिंगी प्राणी है, यानी कि इसमें स्त्री अलग होती है और पुरुष अलग होता है, यानी कि नर अलग होता है और मादा अलग होती है। तो जो स्त्री है इसका जनन तंत्र है यहाँ पर। अब इसमें देखिए ये जो स्त्री होती है, स्त्री में दो अंडाशय होते हैं, एक इधर और एक इधर अंडाशय होता है। और अंडाशय से लगी हुई इधर नलिकाएं जो होती हैं इन्हें फैलोपियन नलिका कहा जाता है या अंडवाहिनी कहा जाता है या डिंब वाहिनी कहा जाता है। डिंब वाहिनी जहां पर खुलती हैं इसे गर्भाशय कहते हैं, यूट्रस या गर्भाशय होता है। यहाँ पर योनि कही होती है। और आपको बता दें जब अंडा अंडाशय से निकलता है, अंडोत्सर्ग होता है। अंडोत्सर्ग क्या है? अंडे का निकलना। तो जब अंडाशय से अंडा बाहर निकलता है तो झालर के द्वारा अंदर कर लिया जाता है। अब झालर ने अंडे को अंदर यानी फैलोपियन नलिका में कर लिया है, इधर से शुक्राणु जाएंगे और अंडे को निषेचित करेंगे। तो जब अंडे को निषेचित करेंगे इस तरह से अंडा निषेचित, कहने का मतलब यह है कि इसी फैलोपियन नलिका में ही अंडा निषेचित होता है, अंडे का निषेचन यहीं पर होता है। और इसके बाद निषेचन के बाद ये गर्भाशय में आकर गर्भाशय की दीवार में धंस जाता है और फिर नौ माह के बाद शिशु का जन्म होता है। तो ये तो वह एक प्रक्रिया। अब इसके अंगों के नाम कहे गए थे। तो देखिए जो अंडाशय होता है, अंडाशय स्त्री में दो होते हैं, गर्भाशय के दोनों तरफ एक एक। और आपको बता दें जो अंडाशय है ये कार्य क्या करता है, अंडे का निर्माण करता है। ये अंडे का निर्माण करता है, अंडाशय अंडे का निर्माण करता है। और आपको बता दें साथ ही साथ स्त्री जनन हार्मोन भी, स्त्री जनन हार्मोन भी इसी से निकलते हैं। कौन कौन से? प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन का स्रावण भी करता है। तो अंडाशय के दो कार्य हुए, एक तो अंडे का निर्माण करना, दूसरा स्त्री जनन हार्मोन का स्रावण करना। और स्त्री जनन हार्मोन पूछा जाए तो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन होते हैं। दो, और ये दोनों हार्मोन क्या करते हैं कि जनन ग्रंथियों के विकास में सहायता करते हैं और द्वितीयक गौण लैंगिक लक्षणों में भी हेल्प करते हैं, उनका भी विकास करवाते हैं। तो इस तरह से अंडाशय हो जाएगा। और इसके बाद जो फैलोपियन नलिकाएं होती हैं, जब अंडा फैलोपियन नलिका में आता है तो फैलोपियन नलिका में ही अंडे का निषेचन होता है और निषेचन के बाद संयुग्मन के बाद में इसका जो विदलन होता है इसी फैलोपियन नलिका में ही होता है और विदलन के बाद जो मोरुला अवस्था होती है वो भी इसी नलिका में ही धीरे धीरे करके आगे बढ़ता जाता है और फिर अंत में गर्भाशय में आकर के स्थापित होता है। और जो गर्भाशय होता है ये एक थैली नुमा संरचना होती है जो फूल कर कई गुना तक बढ़ भी सकती है, इसमें यह भी क्षमता पाई जाती है। तो इस तरह से सारा कुछ बताना होगा। चलिए देखते हैं कि कैसे इसको लिखना होगा। देखिए जो भी वहां पर उत्तर संख्या होगी वो उत्तर संख्या आपको डाल लेना है। फिर लिखेंगे मादा जनन तंत्र को निम्नलिखित तीन भागों में बांटा जा सकता है या मादा जनन तंत्र में निम्नलिखित अंग आते हैं। पहला डालेंगे अंडाशय। देखिए आप क्या करेंगे कि इन अंगों के नाम एक एक करके सभी को लिख लेंगे। अंडाशय फिर लिख लेंगे, पहले हो जाएगा अंडाशय लिख लेंगे और फिर इसी के नीचे दूसरे नंबर में आप लिख लेना कि अंडवाहिनी, अंडवाहिनी को फैलोपियन नलिका भी कहा जाता है। और फिर तीसरे नंबर पर लिख लेना गर्भाशय, गर्भाशय हो जाएगा तीसरे नंबर पर। और फिर योनि लिख लेना इस तरह से। अब पहली हेडिंग डालना अंडाशय या ओवरी लिखना, मादा में एक जोड़ी अंडाशय श्रोणि गुहा में गर्भाशय के दोनों तरफ अंडवाहिनियों के पीछे नीचे की ओर स्थित होते हैं। ये अंडाशय की स्थिति बताई गई है कि अंडाशय कहां पर होते हैं। तो कहां होते हैं? मादा में एक जोड़ी अंडाशय होते हैं, पहली बात तो ये, यानी दो अंडाशय होते हैं, दो ओवरीज होती हैं। और अंडाशय कहां पर होते हैं? तो श्रोणि गुहा में। कहां पर? श्रोणि गुहा में, श्रोणि प्रदेश में, श्रोणि गुहा में गर्भाशय के दोनों तरफ, जो गर्भाशय होता है उसके दोनों तरफ अंडवाहिनियों के पीछे नीचे की ओर स्थित होते हैं। मैंने अभी आपको चित्र दिखाया भी था। और ये जो अंडाशय होते हैं ये अंडाशय धार के द्वारा वृक्क के पीछे देहभित्ति से जुड़े रहते हैं। अंडाशय अंडाशय धार के द्वारा वृक्क यानी किडनी के पीछे देह भित्ति से जुड़े रहते हैं। और प्रत्येक अंडाशय अंडाशयी स्नायु द्वारा गर्भाशय से तथा अंडाशयी फेफड़ी द्वारा अंडवाहिनी से जुड़ा होता है। यानी जो प्रत्येक अंडाशय है एक तरफ अंडवाहिनी से जुड़ा होता है और दूसरी तरफ क्या अंडाशयी स्नायु से जुड़ा होता है। अंडाशय में परिधि की ओर ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं। जो परिधि होती है उसकी ओर क्या है? ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं जिनमें अंडाणु का निर्माण होता है, उन्हीं में अंडाणुओं का निर्माण होता है। और ये लिंग हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन तथा एस्ट्रोजन का स्रावण भी करते हैं। कहने का मतलब ये है कुल मिलाकर के कि अंडाशय से अंडे का निर्माण होता है, अंडाशय अंडे का निर्माण करता है और साथ ही साथ मादा लिंग हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का स्रावण भी करता है। अब दूसरी हेडिंग है अंडवाहिनी, आइए इसको समझा देते हैं।
तो देखिए दूसरी हेडिंग डालेंगे अंडवाहिनी। अंडवाहिनी क्या है? ये एक जोड़ी पतली व कुंडलित नलिकाएं होती हैं। एक जोड़ी होती है पतली और कुंडलित नलिकाएं होती हैं और प्रत्येक अंडवाहिनी वायु कोष्ठिका व इन्फेंडिबुलम तुम्बिका संकीर्ण पथ तथा गर्भाशय भाग में विभाजित होती है। अंडवाहिनियों की भित्ति का बाह्य आवरण पेरिटोनियम कहलाता है। जो अंडवाहिनियों की भित्ति का बाहरी आवरण है ये पेरिटोनियम होता है तथा इसके नीचे पेशीय आवरण होता है। इसी के नीचे क्या पेशियों का आवरण होता है और इनके मुख पर कीप के आकार की झालर होती है, जैसे कि अभी मैंने झालर आपको दिखाया भी था। इसके बाद का कुंडलित भाग फैलोपियन नलिका कहलाता है या अंडवाहिनी कहलाता है। अब डालेंगे गर्भाशय। तो यह मूत्राशय के ऊपर तथा पीछे स्थित उल्टे नाशपाती के आकार की संरचना होती है। जो गर्भाशय कहाँ होता है, इसकी स्थिति क्या होती है, ये मूत्राशय के ऊपर होता है, मूत्राशय के ऊपर स्थित होता है और पीछे, मूत्राशय के ऊपर पीछे की तरफ उल्टे नाशपाती के आकार की, जैसे नाशपाती को उलट दो तो बिल्कुल उसी तरीके की संरचना होती है, जो स्नायु के द्वारा शरीर से चिपका रहता है और स्नायु के द्वारा शरीर से चिपका हुआ होता है, जिसे मायोमेट्रियम कहा जाता है। मायोमेट्रियम। गर्भाशय का ल्यूमेन श्लेष्मा झिल्ली के द्वारा घिरा रहता है। जिसका ल्यूमेन होता है वो श्लेष्मिका झिल्ली के द्वारा घिरा रहता है, जिसे एंडोमेट्रियम कहा जाता है, एंडोमेट्रियम। और गर्भाशय का भ्रूण अपरा के द्वारा जुड़ा रहता है। जो गर्भाशय का भ्रूण है ये अपरा के द्वारा जुड़ा हुआ होता है। और फिर डालेंगे योनि। अब देखिए योनि में क्या लिखेंगे, यह मूत्र मार्ग तथा गुदा के बीच अग्रभाग में झिल्ली में पेशीय नलिका होती है। मूत्र मार्ग और गुदा के बीच में, बीच के अग्रभाग में झिल्ली में पेशीय नलिका है। यह संभोग के दौरान शिश्न से वीर्य ग्रहण करती है। संभोग के दौरान शिश्न से वीर्य को ग्रहण करती है तथा शिशु के जन्म के समय जन्म नाल के रूप में भी कार्य करती है, यानी इसी के द्वारा शिशु का जन्म भी होता है। और फिर डालेंगे भग। मादा मानव के बाह्य जनन अंगों को सामूहिक रूप से भग कहा जाता है। इस तरह से लिखेंगे और इसके बाद सहायक जनन ग्रंथियों को आपको बता देते हैं। और फिर देखिए सहायक जनन ग्रंथियों के बारे में बता देंगे। तो इन ग्रंथियों के स्राव जनन प्रक्रिया में सहायता करता है, यानी इन ग्रंथियों से जो स्राव निकलता है वो जनन प्रक्रिया में हेल्प करता है। तो इसमें पाया जाता है बार्थोलिन ग्रंथियां। जो मादा होती है इसमें बार्थोलिन ग्रंथियां पाई जाती हैं। ये एक जोड़ी होती हैं, बार्थोलिन ग्रंथियां एक जोड़ी यानी दो होती हैं, जो मलाशय के बीच में स्थित होती हैं। मलाशय के बीच में ये चिपचिपा द्रव स्रावित करती हैं। इनसे क्या निकलता है? चिपचिपा सा द्रव निकलता है जो मैथुन में सहायता करता है। और इसके बाद में स्तन ग्रंथियां, एक जोड़ी स्तन ग्रंथियां वक्ष के अधर भाग पर स्थित होती हैं। ये दुग्ध स्रावण करने वाली ग्रंथियां हैं। इनसे क्या निकलता है? दूध निकलता है। और प्रत्येक ग्रंथि 15 से 20 पालिकाओं की बनी होती है। इन पर उभरे हुए चुचुक भी पाए जाते हैं। चुचुक के चारों ओर उपस्थित गोलाकार वर्णक युक्त भाग को एरियोल कहते हैं। इस तरह से लिख देंगे और जो मैंने आपको चित्र दिखाया था वो चित्र बना देंगे और आपको फुल नंबर प्राप्त हो जाएंगे। चलिए अगले मोस्ट important long question पर आते हैं। डीएनए की संरचना के वाटसन एवं क्रिक मॉडल को उपयुक्त चित्र बनाकर समझाइए और इसके कार्य भी लिखिए। वेरी वेरी मोस्ट important है ये और परीक्षा में जरूर आएगा, किसी न किसी सेट में छपा हुआ रखा है। अगर इस तरह से ये प्रश्न नहीं पूछा जाता है तो पूछा जा सकता है कि वाटसन एवं क्रिक द्वारा प्रस्तुत डीएनए की त्रिआयामी प्रतिरूप का नामांकित चित्र बनाइए तथा इसके विभिन्न अवयवों का वर्णन कीजिए। चाहे ऐसे पूछा जाए, चाहे ऐसे पूछा जाए, एक ही बात है। या फिर पूछा जा सकता है कि वाटसन और क्रिक द्वारा प्रस्तुत किए गए मॉडल की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए, वर्णन की आवश्यकता नहीं, ऐसे भी कह सकते हैं। या फिर कह सकते हैं कि डीएनए क्या है, डीएनए अणु की द्विकुंडलिनी का वर्णन कीजिए। तो किसी भी तरह से प्रश्न पूछा जाए आपको यही लिखना है, केवल इसमें जो चित्र कहा गया है इसमें चित्र ही बनाना था बस। चलिए आंसर इसका समझा देते हैं। तो देखिए डालेंगे उत्तर। अब जिस भी प्रश्न संख्या में होगा वो प्रश्नोत्तर संख्या डाल लेंगे और लिखेंगे डीएनए सभी प्रोकैरियोटिक व यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अनुवांशिक पदार्थ होता है। यानी जो डीएनए है ये प्रोकैरियोटिक तो सभी प्रोकैरियोटिक नहीं कहेंगे, कुछ प्रोकैरियोटिक व सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अनुवांशिक पदार्थ होता है। सूक्ष्म जीव जो कुछ होते हैं उसमें आरएनए भी अनुवांशिक पदार्थ के रूप में पाया जाता है, जैसे वायरस वगैरह होता है। यह जीव से संबंधित सभी सूचनाओं का संग्रह करता है, यानी जीव में जितनी भी सूचनाएं होती हैं, आनुवांशिक सूचनाएं होती हैं, उनका संग्रह करता है। यह आनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाता है। या हम कह सकते हैं कि माता-पिता के लक्षणों को उनकी संतानों में ले जाता है, पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर करता है। डीएनए उच्च अणुभार वाला बृहद अणु है। या कह लीजिए कि जो डीएनए होता है ये एक बृहद अणु है। वाटसन व क्रिक ने डीएनए संरचना का द्विकुंडली मॉडल प्रस्तुत किया था। फिर हेडिंग डालेंगे डीएनए का रासायनिक संगठन, यानी इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं। तो डीएनए का अणु न्यूक्लियोटाइड्स जोड़ों का बहुलक होता है। आपको बता दें कि हर एक डीएनए में अगर एक डीएनए की बात की जाए तो जो डीएनए होता है, डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है और इसके साथ साथ नाइट्रोजन क्षारक होते हैं, नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं, फास्फेट समूह होता है, नाइट्रोजनी क्षारक है, फास्फेट समूह है, ये सभी पाए जाते हैं। तो इन सब चीजों का मिलकर बना होता है और डीऑक्सीराइबोज शर्करा पांच कार्बन शर्करा वाली होती है। देखिए जैसे ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा यहाँ पर हम बना लें इस तरह से, यहाँ एक चित्र के रूप में इस तरह से ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा हो जाएगी। यहाँ पर पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन और यहाँ से पांचवा कार्बन जुड़ा होता है, तो ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा हो जाएगी। और यहाँ से नाइट्रोजन बेसेस जुड़े होते हैं, जैसे एडेनिन है, ग्वानिन है, साइटोसिन है, ये जुड़े होते हैं। और इधर फास्फेट समूह जुड़ा होता है, जो पांचवा कार्बन होता है इससे फास्फेट समूह जुड़ा होता है इस तरह से। तो इस तरह से डीएनए इतनी सारी चीजों से मिलकर बनता है, यानी फास्फेट समूह और नाइट्रोजन बेसिस और डीऑक्सीराइबोज शर्करा। अब देखिए जिसमें जो नाइट्रोजन बेसिस होते हैं या नाइट्रोजनी क्षार होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, प्यूरीन और पिरामिडीन। जो प्यूरीन होता है इसमें एडेनिन और ग्वानिन होता है। एडेनिन को ए से प्रदर्शित करते हैं, ग्वानिन को जी से प्रदर्शित करते हैं। तो जो प्यूरीन है इसमें एडेनिन और ग्वानिन होते हैं या एडेनिन और ग्वानिन तत्व आते हैं। जो पिरिमिडीन होते हैं इसमें साइटोसिन और थायमिन आते हैं, यानी कि सी और टी आते हैं। अगर यहाँ पर आरएनए होता तो थायमिन की जगह पर यूरेसिल हो जाता है। अब देखिए नाइट्रोजनी क्षारक डीऑक्सीराइबोज शर्करा से बीटा ग्लाइकोसाइडिक बांध द्वारा जुड़े रहते हैं। जो नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा जो होती है, ये जो शुगर का स्ट्रक्चर है, इससे बीटा ग्लाइकोसिडिक बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं। इससे न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। इन्हीं से क्या बनता है? न्यूक्लियोसाइड बनते हैं। न्यूक्लियोसाइड फास्फोडाइस्टर बंध द्वारा फास्फोरिक अम्ल के साथ जुड़कर न्यूक्लियोटाइड का निर्माण करते हैं। जो न्यूक्लियोसाइड होते हैं ये फास्फोडाइस्टर बंध के द्वारा, अब देखो फास्फोडाइस्टर बंध कहाँ होगा, जैसे ये तीसरा कार्बन था तो तीसरे कार्बन से और पांचवे का, दूसरे वाले न्यूक्लियोटाइड से पांचवे कार्बन से जो जुड़ा होता है इसे ही फास्फोडाइस्टर बंध कहा जाता है। तो कहा गया है कि न्यूक्लियोसाइड फास्फोडाइस्टर बंध या बॉन्ड द्वारा फास्फोरिक अम्ल के साथ जुड़कर न्यूक्लियोटाइड का निर्माण करता है और ये न्यूक्लियोटाइड विभिन्न क्रमों में जुड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाते हैं या पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का निर्माण करते हैं। पॉलीन्यूक्लियोटाइड की दो प्रति समानांतर श्रृंखलाएं होती हैं जो डीएनए अणु बनाती हैं। हेडिंग डालेंगे डीएनए द्विकुंडलिनी की संरचना और पहला पॉइंट लिखेंगे इसके दोहरे कुंडलाकार मॉडल को सर्वप्रथम सन उन्नीस में वाटसन और क्रिक के द्वारा प्रस्तावित किया गया था या प्रस्तुत किया गया था। फिर दूसरा पॉइंट लिखेंगे, दोहरे कुंडलन में डीएनए की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएँ एक दूसरे के प्रति समांतर होती हैं, एंटी पैरेलल होती हैं। प्रति समांतर का मतलब एंटी पैरेलल होती हैं। फिर अगला लिखेंगे, पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स के निर्माण में न्यूक्लियोटाइड्स एक दूसरे से शर्करा फास्फेट संलग्नता द्वारा जुड़े रहते हैं। और फिर अगला पॉइंट लिखेंगे, डीएनए की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएँ एक दूसरे से हाइड्रोजन बंधों के द्वारा जुड़ी होती हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ी रहती हैं। अब देखिए अगला पॉइंट है, साइटोसिन तथा ग्वानिन क्षारकों का युग्मन तीन हाइड्रोजन बंधों के द्वारा होता है। कहने का मतलब ये है कि ये देखिए चित्र को आपको दिखा कर बता देते हैं, जहां जहां पर साइटोसिन जुड़ा है ये ट्रिपल बॉन्ड ग्वानिन से जुड़ा है, यानी जो ग्वानिन है ये हमेशा ट्रिपल बॉन्ड साइटोसिन से जुड़ता है, और अगर साइटोसिन है तो हमेशा ट्रिपल बॉन्ड ग्वानिन से जुड़ेगा, लेकिन एडिनिन जो होता है वो हमेशा डबल बॉन्ड थायमिन से जुड़ता है। तो वही चीज पॉइंट में दिखाई गई है। देखिए वही चीज यहां पर पॉइंट में है, कहा गया है कि साइटोसिन और ग्वानिन क्षारकों का युग्मन तीन हाइड्रोजन बंधों के द्वारा होता है। अब फिर अगला पॉइंट है, एडेनिन तथा थायमीन या यूरेसिल के मध्य केवल दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। तो अभी मैंने आपको दिखाया था एडेनिन हमेशा डबल बॉन्ड थायमीन से जुड़ेगा, और अगर आरएनए है तो एडेनिन हमेशा डबल बॉन्ड यूरेसिल से जुड़ेगा। तो यही चीज यहां दिखाया गया है। फिर अगला है, दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं में शर्करा के अणु एक दूसरे से 11 अंगस्ट्राम की दूरी पर होते हैं। जो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं होती हैं, चेन होती हैं, उसमें जो शुगर के मॉलिक्यूल होते हैं, शर्करा के अणु होते हैं, वे एक दूसरे से 11 अंगस्ट्राम की दूरी पर होते हैं। फिर अगला पॉइंट है, डीएनए अणु का व्यास 20 अंगस्ट्राम होता है। देखिए इसमें जो व्यास है ये पूरा 20 अंगस्ट्राम, यहाँ पर 20 होना चाहिए, 30 नहीं है, 20 अंगस्ट्राम होता है। तो इस तरह से पूरा लिख देंगे। देखिए जैसे यहाँ पर चित्र बनाया जाएगा बिल्कुल उसी तरह से आपको लिखना होगा। तो जितनी चीजें इसमें लिखी गई, इसकी चौड़ाई कितनी है, 20 अंगस्ट्राम होती है। इसकी आधी चौड़ाई अगर 20 से मध्य से लिया जाए तो 10 अंगस्ट्राम होती है। एडेनिन हमेशा थायमीन से डबल बॉन्ड के द्वारा जुड़ता है, थायमीन हमेशा एडेनिन से डबल बॉन्ड के द्वारा जुड़ता है, ग्वानिन हमेशा साइटोसिन से ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा जुड़ता है, और एक न्यूक्लियोटाइड से दूसरे न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है, और इसी तरह से सारा कुछ लिख करके मेजर ग्रुप क्या है, माइनर ग्रुप क्या है, ये सब बता देंगे। बस इसकी रासायनिक संरचना हो जाती है। चलिए अगले मोस्ट important long question पर आते हैं। फिर देखिए अगला long क्वेश्चन है, जैव विकास क्या है। जैव विकास के पक्ष में प्रमाण लिखिए, इनमें से किन्हीं दो को समझाइए। बहुत ही ज्यादा important है जैव विकास, इसी बार आया है, कोरोना काल में ये चैप्टर पूरा हटा हुआ था, तो अब इसमें ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अवशेषी अंग क्या हैं? मनुष्य के चार अवशेषी अंगों का उल्लेख कीजिए, ये किस प्रकार जैव विकास को प्रमाणित करते हैं। ये क्वेश्चन जो है इससे ज्यादा important ये वाला क्वेश्चन है और इससे ज्यादा important ये वाला है। समजात एवं समृद्ध अंगों का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। देखिए चाहे इस तरह से पूछा जाए, चाहे ऐसे पूछा जाए, चाहे ये वाला आ जाए, वेरी मोस्ट important और एक ही जैसे आपको लिखना है। अब इसके अलावा भी पूछा जा सकता है कि जैव विकास के पक्ष में शारीरिक या तुलनात्मक शरीर रचना से प्राप्त प्रमाणों का वर्णन कीजिए। तो चाहे ये कहा जाए चाहे ये कहा जाए, एक ही बात है, या फिर प्रमाण यहाँ भी पूछे गए थे। आप समजात और समृद्ध अंग अलग थे तो ये तो ज्यादा important है, पूछा जा सकता है अंतर में भी। चलिए समझाते हैं। देखिए डालेंगे उत्तर, अब जिस भी प्रश्न संख्या में होगा वो प्रश्नोत्तर संख्या यहाँ पर डाल देंगे और लिखेंगे निम्न स्तर के सरल जीवों से क्रमिक परिवर्तनों द्वारा आधुनिक जटिल जीवों की उत्पत्ति को जैव विकास कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि जो छोटे-छोटे जीव होते थे, सूक्ष्म जीव होते थे, उनको निम्न स्तर के जीव कहा जाता था। तो निम्न स्तर के सरल जीवों से क्रमिक परिवर्तन यानी धीरे-धीरे जो परिवर्तन होते गए, धीरे-धीरे जो चेंजेस आते गए, तो क्रमिक परिवर्तनों के द्वारा आधुनिक जटिल जीवों की उत्पत्ति हुई और इसे ही जैव विकास कहा जाता है। यानी आजकल के जो जटिल जीव बन गए हैं, इस तरीके के जीवों का विकास धीरे-धीरे क्रमिक परिवर्तन के अनुसार हुआ है, इसे ही जैव विकास कहा जाता है। यह धीमी गति से होने वाला क्रमिक परिवर्तन है। धीमी गति से कहने का मतलब यह है कि अरबों करोड़ों साल लग जाते हैं ऐसा होने में, और जैव विकास की पुष्टि निम्नलिखित प्रमाणों से होती है। जैसे पहला है अवशेषी अंगों के प्रमाण। इसमें क्या लिखेंगे, जीवधारियों के शरीर में अनेक अवशेष पाए जाते हैं या अवशेषी अंग पाए जाते हैं। पूर्वज जातियों में ये अंग क्रियाशील थे, यानी जब पूर्वज थे तो ये अंग क्रियाशील थे और उपयोगी भी थे। जीवधारियों द्वारा उपयोग ना किए जाने के कारण ये अवशोषी हो गए। अब क्या होता है कि जीवधारी धीरे धीरे करके इनका उपयोग नहीं कर रहे थे, जिसके कारण ये अंग अवशेषी बन गए, अवशेष के रूप में रह गए, इनका कोई भी कार्य नहीं रह गया है। अब अंततः विलुप्त हो जाएंगे, यानी कि धीरे धीरे कालांतर में आगे आने वाले समय में विलुप्त हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। और कुछ अवशेषी अंगों के नाम इस प्रकार हैं। देखिए पहला है कर्ण पल्लों की पेशियां। मनुष्य के कान में अक्रिय व अवशेषी अंग कर्ण पल्लों की पेशियां होती हैं। ऐसे ही शरीर पर जो बाल होते हैं, ये बल लिखा गया है, यहाँ पर बाल होगा। शरीर पर जो बाल होते हैं ताप नियंत्रण में कोई भूमिका नहीं निभाते हैं, तो ये भी धीरे धीरे करके कालांतर में समाप्त हो जाएंगे। ऐसे ही अक्ल की दाढ़, जो अक्ल दाढ़ होती है, ये भी अवशेषी अंग होता है। तीसरा मोलर दंत है जो अनावश्यक होता है, इसका कोई भी कार्य नहीं होता है। और इसी तरह से कृमि रूप परिशेषिका होती है। ये पहले पूर्वजों में क्या होता था कि जब वो शाकाहारी थे तो इसमें सेलुलोज का पाचन होता था। अब कृमि रूप परिशेषिका का कोई काम नहीं रह गया क्योंकि मनुष्य जो है मांसाहारी हो गया है, अब इसका उपयोग नहीं रह गया, इसलिए ये अवशेषी अंग के रूप में हो गया है। फिर अगला डालेंगे जैव विकास के तुलनात्मक आकारिकी से प्रमाण। तो जंतुओं की तुलनात्मक आकारिकी के अध्ययन से ज्ञात होता है कि एक ही उत्पत्ति के अंग भिन्न भिन्न जंतुओं में आवश्यकतानुसार भिन्न भिन्न आकार के हो जाते हैं, जबकि अनेक जंतुओं में एक कार्य को करने के लिए विकसित विभिन्न प्रकार के अंगों की उत्पत्ति समरूपता दिखाती है। कहने का मतलब यह है कि कोई जैसे जंतु है तो उसकी किसी अंग की उत्पत्ति वहीं से हुई है, लेकिन वो कार्य दूसरे तरीके का करता है। इन्हीं के बारे में है समजात अंग क्या होते हैं और समरूप अंग क्या होते हैं। तो पहले समजात अंग को समझा देते हैं कि समजात अंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे कुछ संरचनाएं ऐसी होती हैं जो उत्पत्ति तथा मूल रचना में समान होती हैं। उत्पत्ति में समान है, मूल रचना में समान है, यानी देखने में बिल्कुल एक ही जैसी हैं, परंतु कार्य के अनुसार उनकी बाह्य रचना में भिन्नता आ गई है। यानी कार्य भिन्न है, उत्पत्ति और मूल रचना में समान है, लेकिन कार्य भिन्न है, उन्हें ही समजात अंग कहा जाता है, होमोलॉगस आर्गन कहा जाता है। ऐसी संरचनाओं को ही क्या कहते हैं, समजात अंग कहते हैं, और उनकी समानता को समजातता कहा जाता है। जैसे सील के फ्लीपर, पक्षी के पंख, चमगादड़ के पंख, घोड़े की अगली टांगें, मनुष्य के हाथ की उत्पत्ति मूल रचना में समान है लेकिन कार्य में भिन्न है। कैसे? तो मनुष्य के जो हाथ हैं ये अन्य कामों के लिए होते हैं, जबकि अगर घोड़े से इसकी तुलना की जाए तो घोड़ा दोनों यानी चारों उपांगों से चलने का कार्य ही करता है। देखिए इस तरह से अच्छा सा चित्र भी आपको बना देना है और उसका नामांकन भी कर देना है। तो सील का फ्लीपर तैरने के लिए होता है, पक्षी तथा चमगादड़ के पंख उड़ने के लिए होते हैं, घोड़े की टांगे दौड़ने के लिए और मनुष्य के हाथ वस्तु को पकड़ने के अनुकूल होते हैं। मैंने अभी आपको यही समझाया भी था। फिर अगला है समवृत्ति अंग। तो वे अंग जो समान कार्य करते हैं परंतु उत्पत्ति एवं मूल रचना में भिन्न होते हैं। कार्य समान है लेकिन उत्पत्ति और मूल रचना में भिन्न है, बिल्कुल उसी के उल्टा है, समवृत्ति अंग कहलाते हैं। इनकी इस समरूपता को समवृत्तता कहा जाता है। जैसे कीटों, विलुप्त सरीसृप, टेरोटाइट, टेरोडैक्टाइल पक्षियों तथा चमगादड़ के पंख उड़ने का कार्य करते हैं, लेकिन ये उत्पत्ति और मूल रचना में भिन्न होते हैं। देखिए इस तरह से इन चित्रों को भी आप दिखा देंगे, बना देंगे और इसके बाद हम डालेंगे जीवाश्मिकी से प्रमाण। तो जीवाश्म भूपटल की चट्टानों से प्राचीन काल जीवधारियों के अवशेष से प्राप्त होते हैं, इन्हें जीवाश्म कहा जाता है। जीवाश्मों की आयु की गणना चट्टानों में पाए जाने वाले रेडियोधर्मी तत्वों और इनके समस्थानिक के आधार पर की जाती है। इस तरह से लिख देंगे के बाद में भ्रौणिकी से प्रमाण बता देंगे और इतना सारा लिख देंगे। फिर अगला मोस्ट important क्वेश्चन है, डार्विन के जैव विकास संबंधित सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो डार्विन के सिद्धांत क्या हैं, या डार्विनवाद किसे कहा जाता है, या डार्विन के प्राकृतिक चयनवाद का सिद्धांत का वर्णन कीजिए, या डार्विन के विकासी परिकल्पना का सिद्धांत बताइए। सब एक ही क्वेश्चन है, एक ही आंसर लिखना होगा। तो लिखेंगे इसका आंसर। आंसर लिखेंगे, चार्ल्स डार्विन ने सन अठारह में अपनी पुस्तक प्राकृतिक चयन द्वारा जातियों की उत्पत्ति में अपने सिद्धांतों की व्याख्या की। क्या क्या व्याख्या किया था, चलिए बताते हैं। पहला बताया कि जीवों में संतानोत्पत्ति की प्रचुर क्षमता होती है। जो जीव होते हैं उनमें संतान उत्पन्न करने की बहुत ही ज्यादा क्षमता होती है। प्रत्येक जीव में अपनी जाति को बनाए रखने के लिए संतानोत्पत्ति की अपार क्षमता होती है। इसके फलस्वरूप पृथ्वी पर जीवों की इन जातियों की आबादी या समष्टि लगभग निश्चित तथा संतुलित रहती है। फिर दूसरा होता है जीवन संघर्ष। तो सभी जीव जीवित रहने के लिए संघर्ष करते हैं। भोजन, आवास तथा उचित वातावरण के लिए जीवधारियों में जीवन संघर्ष होता है। जीवन संघर्ष सजाति, अंतर्जाति तथा वातावरणीय होता है। फिर अगला डालेंगे विभिन्नताएं। विभिन्नताएं और उनकी वंशागति। तो समरूप जुड़वा बच्चों को छोड़कर एक ही जोड़े से उत्पन्न एक ही जात के सभी सदस्य समान नहीं होते हैं। अगर जुड़वा बच्चों को छोड़ दिया जाए तो एक ही जोड़े से उत्पन्न एक जात के सभी सदस्य जो होते हैं एक जैसे नहीं होते हैं, समान नहीं होते हैं। इनमें कुछ न कुछ विभिन्नताएं अवश्य होती हैं, कुछ न कुछ वेरिएशंस अवश्य होते हैं। विभिन्नताएं लाभदायक भी हो सकती हैं और हानिकारक भी हो सकती हैं। लाभदायक विभिन्नता वाले जीवधारी जीवन संघर्ष में सफल होते हैं। जिनमें लाभदायक वेरिएशंस होते हैं वह जीवन संघर्ष में सफल हो जाते हैं और लाभदायक विभिन्नताएं संतानों में वंशागत हो जाती हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चली जाती हैं। फिर अगला है योग्यतम की उत्तरजीविता तथा प्राकृतिक चयन। तो किसी जाति विशेष की वह जीव, जाति विशेष के वह जीव जो प्रकृति में सफलतापूर्वक अपना संपूर्ण जीवन व्यतीत करते हैं और स्वस्थ संतानें उत्पन्न करके अपने वंश या जाति को चलाने में सबसे अधिक सहायता देते हैं। डार्विनवाद के अनुसार ऐसे ही योग्यतम जीवों का प्रकृति चयन करती है। लाभदायक लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी वंशागत होते हैं। पांचवा पॉइंट लिखेंगे वातावरण में निरंतर परिवर्तन। जीवधारी निरंतर वातावरण से प्रभावित होते रहते हैं। वातावरणीय दशाओं से प्रभावित होने के कारण विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं और विभिन्नताओं के कारण जीवधारी स्वयं को वातावरण से अनुकूलित किए रहते हैं। जो जीवधारी स्वयं को वातावरण के अनुकूल नहीं बना पाते, नष्ट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। डार्विन ने इसे प्राकृतिक चयन कहा, यानी प्रकृति का चयन कहा। यानी कहने का मतलब यह है कि कोई भी जीवधारी अगर उस वातावरण के अनुकूल हो जाता है तो वो जीवित रहता है और अगर अनुकूल नहीं बन पाता है तो वो मर जाता है।
और आपको बता दें कि डार्विन ने इसे प्राकृतिक चयन तथा हार्बर्ट स्पेंसर ने इसे योग्यतम की उत्तरजीविता कहा था। और फिर अंतिम हेडिंग डालेंगे नई जाति की उत्पत्ति। तो डार्विन के अनुसार जीवों की जितनी भी जातियाँ हैं सभी प्राकृतिक चयन के फलस्वरूप ही उत्पन्न हुई हैं। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट long क्वेश्चन है, व्यसन से आप क्या समझते हैं? प्रमुख नशीले पदार्थों के नाम एवं उनके प्रभाव का वर्णन कीजिए। यानी व्यसन किसे कहते हैं और प्रमुख नशीले पदार्थों के नाम और उनके प्रभावों का वर्णन करना है। अगर इस तरह से प्रश्न नहीं पूछा जाता है तो पूछा जा सकता है व्यसन क्या है, किशोरावस्था में बढ़ते व्यसनों के कुप्रभाव क्या हैं, उनकी रोकथाम पर टिप्पणी लिखिए। तो लिखेंगे किसी रासायनिक पदार्थ की लत लग जाना ही व्यसन है। कोई भी रासायनिक पदार्थ है, ड्रग्स है, उसकी लत लग जाना ही क्या कहलाता है, व्यसन कहलाता है। अब नशीले पदार्थों के नाम व प्रभाव, तो एल्कोहल, जो एल्कोहल है सामान्य रूप से शराब या मदिरा के नाम से भी जाना जाता है। यानी एल्कोहल को चाहे शराब कहो चाहे मदिरा कहो, एल्कोहल ही होता है। यह विश्व में सबसे अधिक प्रयोग में लाया जाने वाला मादक पेय पदार्थ होता है। यह रासायनिक रूप से एथिल एल्कोहल है। रासायनिक रूप से अगर इसको देखा जाए तो एथिल एल्कोहल होता है। और फिर दूसरा लिखेंगे एल्कोहल ड्रग्स के तत्कालीन प्रतिकूल प्रभाव गलत व्यवहार, बर्बरता और हिंसा के रूप में व्यक्त होता है। फिर अगले लिखेंगे इनकी अत्यधिक मात्रा के सेवन से श्वसन घात हो सकता है। एल्कोहल ड्रग्स के प्रभाव से एकाकीपन, अवसाद, थकावट, आक्रमणशीलता और विद्रोही व्यवहार, परिवार और मित्रों से बिगड़ते संबंध, सोने और खाने की आदतों में परिवर्तन, भूख और वजन का घटना बढ़ना आदि इसके प्रभाव होते हैं। इस तरह से पूरा ये लिख देंगे और इसके बाद डालेंगे और इसके बाद हम डालेंगे ड्रग्स एवं नशीली दवाएं। तो इनके बारे में थोड़ा सा आपको लिखना होगा, जैसे साइकोट्रॉपिक जो औषधियां होती हैं इन सब चीजों को बताना होगा। तो जिन रासायनिक पदार्थों का उपयोग रोगों के निदान, निवारण और उपचार के लिए किया जाता है उन्हें ही औषधियां कहा जाता है। अब ड्रग्स और नशीली दवाओं में जैसे चरस है, गांजा है, हसीस है, ये सब आते हैं। तो इनको लेते रहने से औषधि व्यसन हो जाता है। और इसके बाद अब तंबाकू के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। तो देखिए डालेंगे तंबाकू, इसका प्रयोग सर्वप्रथम अमेरिका में रेड इंडियन ने किया था। तो इस तरह से जो तंबाकू होता है उसमें निकोटिन नामक एल्कलाइड पाया जाता है। निकोटिन जो होता है बहुत ही विषैला जहरीला पदार्थ होता है एक तरीके का। और आपको बता दें कि इसके अंश मात्र से ही किसी की मृत्यु भी हो सकती है। और इसका प्रयोग तंबाकू में, सिगरेट में, बीड़ी में, हुक्के में आदि किया जाए। तो इस तरह से इतना सारा लिख देंगे और इसके बाद में फिर डालेंगे इस क्वेश्चन की अंतिम हेडिंग, नशीले पदार्थों एवं एल्कोहल की रोकथाम और उपचार। तो बच्चे का लालन पालन पोषण ठीक से होना चाहिए। अगर नशीले पदार्थों से बच्चों को बचाना है तो लालन पालन पोषण ठीक से हो, अनावश्यक दबाव से बचें।
शिक्षा व परामर्श लें, शिक्षा व परामर्श लें और फिर माता पिता व सहकर्मियों से सलाह लेना चाहिए। चलिए अगले long question पर आते हैं।
फिर अगला मोस्ट important long question है, मानव कल्याण के लिए सूक्ष्म जीवों के उपयोग का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। मानव के कल्याण के लिए जो सूक्ष्म जीव हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, इनके यूजेस का उदाहरण सहित, एग्जाम्पल सहित वर्णन करना है। अथवा इसी क्वेश्चन को पूछा जा सकता है कि मानव कल्याण में सूक्ष्म जीवों के महत्व का संक्षेप में वर्णन कीजिए, या फिर ऐसे पूछा जा सकता है कि मानव कल्याण में सूक्ष्म जीवों की भूमिका पर एक निबंध लिखिए। तो देखिए इसका उत्तर डालेंगे, जिस भी प्रश्न संख्या में होगा तो प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे और डालने के बाद लिखेंगे सूक्ष्म जीव मानव कल्याण में निम्नलिखित प्रकार से सहायक होते हैं। पहली हेडिंग डालेंगे दुग्ध एवं डेयरी उद्योग में। तो देखिए दुग्ध के सूक्ष्म जीव किण्वन के द्वारा अनेक उत्पादों जैसे दही, बटर, मिल्क, चीज, क्यूमिस, केफिर आदि का निर्माण करते हैं। यानी दूध एवं डेयरी उद्योग में मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव जो हैं ये दही बनाने का भी काम करते हैं, बटर, मिल्क, चीज आदि ये सब जो पदार्थ होते हैं इनको बनाने में हेल्प करते हैं। किण्वन लैक्टोबैसिलस जीवाणुओं के द्वारा किया जाता है। जो किण्वन है, फर्मेंटेशन है, ये लैक्टोबैसिलस जीवाणुओं के द्वारा किया जाता है। ये जीवाणु दुग्ध में उपस्थित लैक्टोज शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदल देते हैं। और जो लैक्टोबैसिलस जीवाणु होते हैं ये क्या करते हैं, दूध में जो लैक्टोज शर्करा पाई जाती है उसको लैक्टिक अम्ल में चेंज कर देते हैं, परिवर्तित कर देते हैं। दुग्ध क्रीम का उत्पादन स्ट्रेप्टोकोकस क्रीमोरिस या स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस जीवाणु से होता है और जो दूध की क्रीम बनती है वो स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस से बनती है। और इसके बाद फिर दूसरा है किण्वन। तो किण्वन में विभिन्न प्रकार की चटनी का निर्माण मांस के हाइड्रोलाइटिक अम्ल किण्वन के द्वारा किया जाता है। यानी कि जो किण्वन होता है इसमें क्या है, विभिन्न प्रकार की जो चटनी बनाई जाती है इनका निर्माण मांस के हाइड्रोलाइटिक अम्ल किण्वन के द्वारा होता है। और पेक्टिनेज तथा प्रोटीएस बोतल रस को साफ करने के काम भी आते हैं। और फिर तीसरा लिखेंगे डबल रोटी। तो डबल रोटी बनाने हेतु गुथे हुए आटे में ईस्ट कोशिकाएं किण्वन हेतु डाली जाती हैं। जो डबल रोटी बनाया जाता है तो जो गुथा हुआ आटा होता है उसमें ईस्ट की कोशिकाएं किण्वन के लिए डाली जाती हैं। ईस्ट कोशिकाएं श्वसन के दौरान CO2 गैस निकालती हैं। यानी जो ईस्ट कोशिकाएं होती हैं जब श्वसन करती हैं तो उस दौरान CO2 गैस का उत्पादन करती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालती हैं,
जिसके फलस्वरूप छिद्रों का निर्माण हो जाता है। यानी इसी के कारण CO2 के कारण छिद्र उसमें हो जाते हैं, बहुत सारे छिद्र बन जाते हैं। अगला है प्रतिजैविक निर्माण। तो सूक्ष्म जीवों से विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक्स उत्पन्न होते हैं। जो सूक्ष्म जीव हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, इनसे विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक्स उत्पन्न किए जाते हैं, प्रतिजैविक बनाए जाते हैं, जो अन्य सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं। ये प्रतिजैविक कवकों, जीवाणु आदि से प्राप्त होते हैं। किन किन से? कवक से, जीवाणु से आदि प्राप्त होते हैं। जैसे पेनिसिलिन है, नियोमाइसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, एरिथ्रोमाइसिन है आदि। फिर लिखेंगे औद्योगिक महत्व। तो विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव अपने एंजाइमों की सहायता से किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा पदार्थों का निर्माण करते हैं और इनका उपयोग असंख्य जीवनोपयोगी दवाओं के निर्माण में किया जाता है, जो विभिन्न प्रकार के रोगों की रोकथाम, निदान आदि में सहायक होती हैं। एंटीबायोटिक, स्टेरॉइड, वैक्सीन आदि इसके उदाहरण होते हैं। जो औषधि, जो औद्योगिक महत्व है, इसमें एंटीबायोटिक, स्टेरॉइड, वैक्सीन आदि इसके उदाहरण हैं। असंख्य मानव प्रोटीन ऐसे हैं जिन्हें पुनर्योगज डीएनए तकनीक का उपयोग करके संश्लेषित किया गया है। यानी बहुत से मानव प्रोटीन ऐसी है जिसको पुनर्योगज डीएनए तकनीक के माध्यम से बनाया गया है। फिर अगला है ऊर्जा स्रोतों के रूप में। तो सूक्ष्म जीवों के द्वारा संश्लेषित ईंधन विश्व भर में ऊर्जा की कमी को पूरा करता है। जो सूक्ष्म जीव हैं इनके द्वारा बनाया गया ईंधन पूरे विश्व में ऊर्जा की कमी को पूरा करता है। Methane, ethanol, hydrogen, biogas, hydrocarbon आदि इसके उदाहरण हैं। जो मीथेन है, एथेनॉल है, हाइड्रोजन है, बायोगैस है, हाइड्रोकार्बन है आदि इसके उदाहरण होते हैं, जिनका संश्लेषण सूक्ष्म जीवों द्वारा किया जाता है। यानी ये सभी पदार्थ सूक्ष्म जीवों की सहायता से ही बनाए जाते हैं। बायोगैस संयंत्र द्वारा उत्पन्न बायोगैस को सामान्यतः गोबर गैस भी कहा जाता है। और जो बायोगैस संयंत्र है, इसके द्वारा जो बायोगैस बनती है, इस बायोगैस को सामान्य रूप से गोबर गैस भी कहा जाता है। और फिर सातवां है कृषि क्षेत्र में, तो विभिन्न सूक्ष्म जीवों का उपयोग जैव उर्वरकों के रूप में किया जाता है। जो विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव होते हैं, इनका उपयोग जैव उर्वरकों के रूप में किया जाता है। ये अपनी जैविक क्रियाओं के द्वारा पोषक पदार्थों की मात्रा में वृद्धि करके पादपों की वृद्धि के लिए उत्तरदायी होते हैं। नाइट्रोजनी जैव उर्वरक वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकृत कर देते हैं, जो पादपों द्वारा उपयोग की जाती है। उदाहरण के लिए राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एसिटोबैक्टर और नील हरित शैवाल, एजोला आदि आते हैं। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में मोस्ट important long question के साथ फिर उपस्थित होंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।